हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में छत्तीसगढ़ नगर सेना भर्ती 2024 जिसमें कितना पद निकला हुआ है, तो यहाँ पर 2215 पद निकला हुआ है। उसके लिए आपको अपने मोबाइल से ऑनलाइन आप आवेदन कैसे भर सकते हैं बिना किसी प्रकार के त्रुटि के, तो उसके बारे में पूरा डिटेल से इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना और साथ ही इसके संबंध में हर चीज़ों से, से संबंधित आपका जो डाउट है उसको भी आपको क्लियर करते चलूँगा। तो सबसे पहले आप क्या करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है ऑनलाइन फॉर्म, ठीक है। वहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर डायरेक्ट आप पहुँच जाएंगे, ठीक है। जैसे आप यहाँ पर पहुँचेंगे तो इस तरीक़ा से आपको क्या है, स्क्रॉल करना है। जैसे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको कहाँ पर आना है, तो रिक्रूटमेंट सेशन पर। यहाँ पर नोटिस बोर्ड है, नोटिस बोर्ड के जस्ट नीचे में क्या है, यहाँ पर रिक्रूटमेंट सेशन। तो यहाँ पर आप देखेंगे होम गार्ड भर्ती के लिए यहाँ पर रेड कलर में लिखा हुआ है के लिए यहाँ क्लिक करें। तो होम गार्ड भर्ती के लिए में ऑनलाइन आवेदन भरने के लिए क्या है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो चलिए यहाँ पर मैं क्लिक करके बताता हूँ। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस तरीक़े से क्या होगा, इंटरफेस ओपन होगा। इस तरीक़े से आपका इंटरफेस ओपन होगा। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन मतलब पंजीकरण विभाग और कैंडिडेट कॉर्नर अभ्यर्थियों का पृष्ठ, यहाँ पर आप विज्ञापन को भी यहाँ पर और देख सकते हैं अच्छे से। अभ्यर्थियों के लिए क्या निर्देश हैं इसको भी आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, अगर आप डायरेक्ट यहाँ पर पंजीयन करना है तो आप डायरेक्ट यहाँ पर यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। इस बटन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से क्या है, एक नया फेस ओपन होगा। इस यहाँ पर इस तरीके से इंटरफेस, यहाँ पर आपको व्यक्तिगत विवरण, व्यक्तिगत विवरण आपको देना है, ठीक है। इसको आप जो इस चार इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है उसको आपको अच्छे से पढ़ लेना है। फिर आपको यहाँ पर आवेदन का पद, जैसे यहाँ पर देखेंगे तो आप किस पद में भरना चाहते हो, आप जनरल ड्यूटी के लिए भरना चाहते हैं क्या हॉस्टल ड्यूटी के लिए। तो पुरुष लोग क्या है, हॉस्टल ड्यूटी में आप नहीं भर सकते हो, ठीक है। जो भी भाई है पुरुष लोग इसमें भर ही नहीं सकते, ठीक है, वो सिर्फ महिलाओं के लिए है। और, और जो महिला है, महिला दोनों में भर सकती है, इसमें और इसमें दोनों में भर सकते हैं। तो home guard men and women के लिए क्या है, जनरल ड्यूटी के लिए आप डाल सकते हैं, ठीक है। और या तो आप क्या है, ये हॉस्टल वाला ड्यूटी को भी डाल सकते हैं, ठीक है। तो जो महिलाएं हैं आप दोनों में भर सकते हैं, उसका मतलब नहीं है आपको दो बार भरना है, आपको दोनों में से किसी एक में ही भरना है, ठीक है। इस चीज़ को आप ध्यान देना, आपको दोनों में से किसी एक चीज़ में आपको भरना है और बहुत ही अच्छा से सोच समझ के भरना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर ये वाला सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है, क्योंकि लड़के लोग उसी को ही भर सकते हैं। फिर यहाँ पर मिस्टर एंड मिसेस आपका टाइटल चूज़ कर लेना। फिर यहाँ पर आपका नाम लिखना है। नाम लिखने के बाद यहाँ पर आगे आपका पापा या हस्बैंड का नाम लिखना है लड़कियों के लिए, ठीक है। और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ आपको फिल करना है, फिर आपका मेल हो कि फीमेल हो उसको आपको क्लिक करना फिल करना है, फिर आपको मोबाइल नंबर डालना है, मोबाइल नंबर को फिर से कंफर्मेशन करना है, फिर आपका ईमेल एड्रेस डालना है, ईमेल एड्रेस को फिर से क्या है कंफर्म करना है। फिर यहाँ पर पता का विवरण, आपका पता है उसको आपका क्या है यहाँ पर विवरण देना है। तो सबसे पहले पता में आपका हाउस नंबर लिखना, हाउस नंबर के बाद आपका गली मोहल्ला जो भी है उसको डालना, फिर आपका गांव का नाम है तो गांव डालना, शहर है तो शहर डालना, फिर कौन से पोस्ट ऑफिस है उसको आपको डालना है, फिर आपका पुलिस स्टेशन है उसको आपको भरना है, फिर आपका क्या है ज़िला, आप कौन से ज़िले के निवासी हैं, जिस ज़िले में आप फार्म डालोगे, मतलब जिस ज़िले में फार्म डाल रहे हो उसी ज़िले का, ठीक है। तो आपके पास जैसे प्रमाण पत्र है, ठीक है, उसी ज़िले का आपको यहाँ पर डालना है। फिर आपको यहाँ पर पिन नंबर भी आपको सिलेक्ट करना है। फिर दोनों इस चीज़ को भर लोगे, जैसे वर्तमान पता को आप भर लोगे, फिर आपको परमानेंट स्थायी पता अगर दोनों सेम है तो दोनों को आपको भरने के लिए तो यहाँ पर यस क्लिक करेंगे तो अपने आप इस तरफ भी क्या होगा, फिल हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से फिल हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पर क्या है अदर इन्फॉर्मेशन, अन्य सूचना देना है। अन्य सूचना में आपका क्या है पहचान मार्क का यहाँ पर मांगा जा रहा है, तो आपको पहचान मार्क जैसे मोल ऑन लेफ्ट हैंड, मतलब आपकी जो बाएं हाथ में तिल है उसको देना है, या तो किसी का हेड में है तो हेड में, गाल में है तो गाल में, जो भी है, या कट का मार्क्स है कट का, अगर किसी का नहीं है तो नो मार्क्स लिखना, ठीक है। जैसे यहाँ पर क्या आप नक्सल प्रभावित से संबंधित हैं, तो जिसके पास नक्सल पीड़ित परिवार का क्या है सर्टिफिकेट है, सिर्फ वही लोग डालेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पर आपने हाँ के रूप में नक्सल प्रभावित का चयन किया है, कृपया अपलोड प्रमाण अनुभाग या जिला मजिस्ट्रेट कलेक्टर के द्वारा प्रमाण पत्र जमा करना सुनिश्चित करेंगे, जिससे आपको क्या है पाँच वर्ष की छूट मिलेगी। तो हमारे पास नहीं है तो हम नक्सल पीड़ित परिवार से नहीं है तो नो करेंगे। फिर आपका रोजगार कार्यालय में जो भी आपका पंजीयन है, ठीक है, उसको आपको यहाँ पर फिल करना है रोजगार कार्यालय। तो यहाँ पर रोजगार पंजीकरण का संख्या डालना है, कब इशू हुआ था और उसका वैलिडिटी कब है, तो तीन साल तक रहता है, तो जो वैलिडिटी है उसको यहाँ पर डालना है। डेट को आप सेम डेट को डालेंगे तो भी चल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो वैलिडिटी डेट को, उसके बाद आपको क्या है यहाँ पर नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है, ये जो है नेक्स्ट आगे के लिए क्लिक करना है। चलिए मैं एक बार भर के इसको बता देता हूँ, फिर आगे चीज़ों को और बताऊँगा। इस तरीक़े से आप अपना सभी नाम पता को भर लेंगे। मैं अपना सिक्योरिटी के लिए क्या है आधा को ब्लर किया हूँ, ठीक है, आधा को यहाँ पर ब्लर किया हूँ, ठीक है। मोबाइल नंबर वगैरह मेरा क्या है आधा ब्लर हुआ है, ठीक है। तो इस तरीक़े से आप अपना क्या है जो सभी डिटेल को फिलअप कर लेंगे। फिलअप करने के बाद यहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर जैसे आइडेंटिफिकेशन मार्क मेरा छूटा है, तो यहाँ पर जैसे मैं मेरा पहचान चिन्ह नहीं है तो नो मार्क लिखूँगा, अगर आपके पास है तो आप लिखना, ठीक है। जैसे किसी के तिल है तो हाथ में तो तिल वाला लिखना, मोल ऑन हैंड करके। बाकी आपको क्या है यहाँ पर नेक्स्ट जो वाला बटन है यहाँ पर आप उसको क्लिक करेंगे, ये वाला है आप बटन, इसको आपको जैसे ही टच करेंगे तो यहाँ पर इस तरीके से आगे एक एक बार क्या है आपको क्या है इसको विवरण सही नहीं है, कृपया सुनिश्चित करें तभी आवश्यक फील्ड सही ढंग से भरे गए हों। मतलब इसका मतलब ये है कि आप आ, वो करो, फिल करो बोल रहा है, ठीक है, विवरण सही नहीं है बोल रहा है। तो यहाँ पर जो विवरण है उसको आपको यहाँ पर देना है। तो यहाँ पर जैसे किसी भी प्रकार का आपका मिस्टेक हुआ रहेगा तो उसको यहाँ पर बता देगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर कैटेगरी क्या है फिल नहीं हुआ था तो इसलिए इसको इस तरीके से दिया है। आगे यहाँ पर फिर आपको क्या है प्रोसेस कर लेंगे, ठीक है। जैसे आप यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर प्रोसीड आगे बढ़े तो यहाँ पर कुछ चीज़ें यहाँ पर आपको पूछा जाएगा। तो यहाँ पर जैसे शैक्षणिक योग्यता, तो जैसे आपका क्या है दसवीं, दसवीं आप कहाँ से किए हैं उसको आपको बताना है। तो सी मैं छत्तीसगढ़ बोर्ड से किया हूँ तो C G B S E Raipur लिखाता है, तो यहाँ पर रायपुर लिख देंगे। आप जहाँ से किए होंगे उसको आपको लिखना है, ठीक है। उसके बाद आपको कब इसको पास किया हो उसको आपको भरना है, कब उस कब पास किया उसको भरना है। फिर यहाँ पर आपने किसी राष्ट्रीय स्तर पर विद्यालय स्तर पर खेलकूद किए हैं तो आपको जैसे बोनस वाले हैं तो ये बोनस वाले के लिए हटता है। जैसे मेरे पास नहीं है तो नहीं, अगर हाँ करूँगा तो यहाँ पर पूछेगा कि आपने खेल में भागीदारी को हाँ के रूप में चुना है, कृपया अपलोड प्रमाण पत्र अनुभाग प्रासंगिक जमा करना सुनिश्चित करें। तो इसके लिए क्या है आपको यहाँ पर खेल का नाम, आयोजित आयोजित वर्ष और स्तर, कौन सी स्तर का है उसको, तो हमारे पास नहीं है तो नहीं। आपके पास एनसीसी का सी सर्टिफिकेट होगा तो यहाँ पर यस करना है, अदरवाइज नहीं। ये सभी क्या है बोनस के लिए, ठीक है। बोनस आपको चार चीज़ों में ही मिलेगा, इसलिए है। बीस नंबर का एक एक में पाँच नंबर का आपको मिलेगा, ठीक है। आपने भारी वाहन, आपके पास हैवी ड्राइविंग लाइसेंस है तो यहाँ पर यस, नहीं है तो नहीं करना है, ठीक है। क्या आपको हिंदी टाइपिंग आता है का अनुभव है, हाँ तो हाँ या तो नहीं। ये सब क्या है बोनस के लिए है, तो है तो हाँ करना या तो नहीं है तो नहीं। फिर आपको यहाँ पर देखिए, क्या आपको कभी भी गिरफ्तार किया गया है, तो हाँ तो किया गया है तो हाँ डालना है, नहीं तो नहीं डालना। मेरे हिसाब से सभी लोग नहीं डालेंगे। फिर यहाँ पर क्या है, न्यायालय विश्वविद्यालय शिक्षण में कोई मामला लंबित है, कोई मामला लंबित होगा तो उसके बारे में जानकारी तो यस करोगे तो यहाँ पर उसके बारे में केस नेम वगैरह सब चीज़ पूछेगा, ठीक है। तो उसको आपको फिल करना है। फिर यहाँ पर मैं नो कर देता हूँ। यहाँ पर देखिए मेरा क्या है सभी चीज़ यहाँ पर पूरा हो चुका है, ठीक है। जैसे यहाँ पर आपका क्या है अपना बारहवीं का भी डाल सकते हो, ग्रेजुएशन का भी डाल सकते हो, बीए बीएससी जो भी है, ठीक है। पोस्ट ग्रेजुएट है उसको भी आप डाल सकते हो, डालना चाहोगे तो, क्योंकि मिनिमम दसवीं क्वालिफिकेशन है, आप डालना है आपके मेरे हिसाब से आपको डालना चाहिए, ठीक है। तो आप डालेंगे। फिर इस तरीके से क्या है यहाँ पर प्रोसीड पर आपको क्या है क्लिक करना है। यहाँ पर आगे बढ़ेंगे, जैसे आप आगे बढ़ेंगे तो इस तरीक़ा से समीक्षा और पुष्टि यहाँ पर आ जाएगा। इस तरीक़ा से आपका प्रीव्यू आएगा। प्रीव्यू में आपका देखिए पूरा जो भी आप फार्म भरे रहेंगे उसके बारे में यहाँ पर पूरा डिटेल से यहाँ पर जानकारी आया हुआ है, ठीक है। इस तरीके से जो भी आप भरे हुए हैं। उसके बाद यहाँ पर आप उम्मीदवार द्वारा घोषणा, उम्मीदवार द्वारा घोषणा करके यहाँ पर जो कैप्चा है उसको आपको फिल करना है। एक बार सबमिट करने के बाद ये से क्या है, फिर से सुधारा नहीं जाएगा, तो आपको अच्छे से आपको चेक कर लेना। कैप्चा फिल करके यहाँ पर जो सबमिट लिखा है इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे आप इसमें क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्या आपने विवरण सत्यापित कर लिया है, आप दस्तावेज अपलोड करने के लिए तैयार हैं, तो यहाँ पर हाँ, क्या आपने सुनिश्चित, क्या आपने विवरण प्रस्तुत करना चाहते हैं, तो इसको ओके करना है। ओके करने के बाद देखिए इस तरीके से यहाँ पर आ जाएगा। फिर यहाँ पर document not uploaded kindly proceed which upload document, अभिलेख अपलोड नहीं हुए हैं, कृपया अभिलेख को अपलोड करें। यहाँ पर फिर आपका जो है ये जो ऑप्शन है, ठीक है, यहाँ पर आपको क्या है क्लिक करना है अपलोड डॉक्यूमेंट करके। अपलोड डॉक्यूमेंट पर आगे आप इस तरीक़ा से आपको क्या है यहाँ पर क्लिक करना है। तो देखिए इस तरीके से आपको यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो। चलिए मैं आपको क्या है यहाँ पर अपना फ़ोटो अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर फ़ोटो रिसाइजर ऐप में जाकर आप फ़ोटो को क्या है रिसाइज कर सकते हो, अगर आपके पास रिसाइज करने का नहीं होगा तो, ठीक है। तो यहाँ पर चूज़ यहाँ पर फाइल है, तो ये जो चूज़ फाइल है यहीं पर आपको जाना है। जैसे आप यहाँ पर टच करेंगे तो यहाँ पर, यहाँ पर मीडिया पिकर, तो यहाँ पर इस प्रकार से टच करेंगे। फिर आपको यहाँ पर जहाँ भी आपका फ़ोटो रहेगा, ठीक है, तो उस फ़ोटो को यहाँ पर आप क्या करेंगे, यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। फ़ोटो को आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर सिग्नेचर को अपलोड करना है, फिर आपका कास्ट सर्टिफिकेट को, फिर आपका क्या है रोज़गार पंजीयन को अपलोड करना है, फिर आपका क्या है उसी प्रकार से आपका जो है सारे चीज़ें, जैसे यहाँ पर स्थायी निवास प्रमाण पत्र है उसको, फिर आपका क्या है दसवीं का, इस प्रकार से सभी भी चीज़ों पर आपको क्या है फिर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको प्रोसीड करना है। जैसे आप प्रोसीड करेंगे यहाँ पर देखेंगे, जैसे आप प्रोसीड करेंगे तो आपको यहाँ पर एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिल गया है, ठीक है। ये जो आपका क्या है रजिस्ट्रेशन नंबर है, ठीक है। जैसे आप रजिस्ट्रेशन नंबर करेंगे फिर इसके बाद यहाँ पर आपको क्या है मेक पेमेंट, यहाँ पर आपको भुगतान करने के लिए कहा जा रहा है, ठीक है। दो सौ आठ रुपया जैसे एस सी कैटेगरी के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सारे चीज़ों को आपको अच्छे से यहाँ पर चेक कर लेना है। चेक करने के बाद यहाँ पर भुगतान करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या है क्लिक करेंगे भुगतान पर, तो इस तरीके से जैसे यहाँ पर भुगतान पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा। इस, इसमें आप जो भी चीज़ है उसको आपको सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आप इसको सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर जो आपका पेमेंट मोड है उसको भी आप कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप कार्ड सेलेक्ट करेंगे एटीएम से, तो यहाँ पर एटीएम कार्ड का नंबर, उसका एक्सपायरी, फिर उसका क्या है आपका सीसीवी नंबर, फिर यहाँ पर फिर आपको क्या है यहाँ पर चेक करके यहाँ पर पेमेंट नाउ करना है, ठीक है। जैसे आप पेमेंट नाउ पर क्लिक करेंगे तो आगे इस तरीके से आप क्या है आपका जो है पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा, फिर आपका क्या है फॉर्म आपका भरा जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है आप खुद से मोबाइल का क्या है आप फॉर्म भर सकते हो, आप एक ही ज़िले से फॉर्म भर सकते हैं। जो भी डाउट रहेगा तो आपको प्लीज़ आप क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you.